नमन करता हूँ बमा की जनता को, जिन्होंने एक अच्छा फैसला कर किया मेरे हक में। ये थी कि हम बमा की सीट जो है वो बिला मुकाबला करें, अनअपोज करें। चलो, राजनीति में कुछ ऐसे भी षड्यंत्रकारी होते हैं साथी दोस्त, तो उन्होंने इस चीज़ को नहीं पच, वो पचा पाए।
हम्म। हम्म।
है रियासी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की जो सीट थी हमारी, वो कुछ वोटों से कुछ वोटों से हम रह गए हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी रह गए हैं।
हम्म।
नहीं तो हमारा एक कंप्लीट जो पूरा आठ का जो हमारा बहुमत है वो पूरा हो जाता।
आठ कि आपने बमाग की तरक्की करानी है। बमाग में एक दो मसला है, जो एक तो तहसील का ही मसला है सबसे पहले, बाकी मसलों पे हम बाद में बाकी फिर कभी बात करेंगे। पहले एक जो तहसील का मसला है वहाँ पर।
वो लिख के दिया हुआ कि मोहल्ले तालाब जो सेंटर है।
हम्म।
अब मसला ये है कि मोहल्ले तालाब जो है थोड़ा सा फार ऑफ प्लेस है, कनेक्टेड नहीं है।
हम्म। डीडीसी के चुनाव संपन्न हुए, नतीजे आए, कहीं हारे कहीं जीते। एक जीत संघर्ष भरी है, कहानी संघर्ष भरी है पूरे जीवन की। मैं बात कर रहा हूँ Saraf Singh Nag जी की, मेरे साथ मौजूद हैं। बमाग कॉन्स्टिट्यूएंसी से भारी मतों से बमाग के लोगों ने इनको जिता के भेजा है। इनसे बातचीत करेंगे। सर, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको पूरी रियासी की जनता की तरफ से और पूरी बमाग की जनता की तरफ से।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, रियासी की जनता का भी, भमा की जनता का भी और आपका भी।
जी सर, अ, क्या उम्मीदें थी कि इतने वोटों से ही आप जीतो, क्योंकि काफ़ी एक बड़ा मार्जिन है, डिस्ट्रिक्ट हमारे रियासी में सबसे बड़े मार्जिन से आप ही जीते हो, इतनी उम्मीदें थी या इससे थोड़ी और ज़्यादा थी अभी?
नहीं देखिए, इससे भी ज़्यादा उम्मीद थी, क्योंकि मैं तो जो भमा की अवाम का जो एक फ़ैसला था और जो उनकी चाहत थी वो ये थी कि हम भमा की सीट जो है वो बिला मुकाबला करें, अनअपोज करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन चलो, राजनीति में कुछ ऐसे भी षड्यंत्रकारी होते हैं साथी दोस्त, तो उन्होंने इस चीज़ को नहीं पच, वो पचा पाए, तो इसलिए उन्होंने हमारे ही परिवार से ही एक छोटे हमारे ही भतीजे को खड़ा कर दिया हमारे ख़िलाफ़।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जनता का फैसला था जो पहले था, जनता ने वही अपने बोर्ड के द्वारा भी वही फैसला जो है आपके समक्ष रखा है।
हम्म। हम्म।
जी।
सर, ए, एक बड़ी सारी उम्मीदें हैं आप आपसे लो, लोगों को। ये भी खबरें आ रही हैं कि जो Chairman की जो सीट है रियासी के लिए सबसे पहले दावेदारी किसी की है तो वो आपकी है, तो कोई एक इस पे पुष्टि करते हैं आप, कोई एक टिप्पणी करेंगे?
नहीं देखिए, हमारा तो ये है कि पहली बात तो भारतीय जनता पार्टी ने अपने पूरे डिस्ट्रिक्ट में हर चौदह सीटों पे अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, इस उम्मीद से कि लोगों का, अवाम का, वोटर्स का समर्थन मिलेगा, और वो समर्थन मिला भी है।
हम्म।
आपने देखा कि सात सीटें जो हैं भारतीय जनता पार्टी ने जीती हैं।
हम्म।
इसके बरअक्स अगर हम देखें जो दूसरे गुपकार अलायंस और पता नहीं क्या क्या तीन चार पार्टियां इकट्ठे होकर के लड़ रही थी, तो उनको भी वहाँ तक मतलब कि इनको चार पांच सीटें मिली गुपकार अलायंस को और तीन सीटें बिल्कुल, तो दो सीटें जो हैं वो अपनी पार्टी को मिली हैं।
हम्म। हम्म। रियासी में तीन, जी। अपनी पार्टी से, जी।
तो इसका मतलब है कि बाकी पूरी जम्मू कश्मीर यूटी की तरह रियासी डिस्ट्रिक्ट की आवाम ने भी गुपकार अलायंस को और इन सब को जो है वो एक बार फिर उन्होंने रिजेक्ट किया है।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में एक अच्छा जो है हमारा बहुमत जो है मिला है। रियासी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की जो सीट थी हमारी, वो कुछ वोटों से, कुछ वोटों से हम रह गए हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी रह गए हैं।
हम्म।
नहीं तो हमारा एक कंप्लीट जो पूरा आठ का जो हमारा बहुमत है वो पूरा हो जाता।
और क्या।
अब मसला ये है कि जो बाकी कुछ निर्दलीय हैं और भी कुछ जो साथी हैं, पार्टी लेवल पे उनके साथ भी बातचीत चल रही है।
हम्म
तो संगठन का फैसला है, जो संगठन तय करेगा वो हमें सबको मंजूर होता है, क्योंकि हम पार्टी के कार्यकर्ता हैं, सिपाही हैं। तो जो निर्देश, दिशा निर्देश हमें हमारे पार्टी के सीनियर अधिकारी, संगठन के लोग बैठे हैं चिंतन करने के लिए, जो उनका फैसला होगा, मेरे हक में होगा तो मोस्ट वेलकम, अगर किसी दूसरे के हक में होगा तो हम उसको सपोर्ट करेंगे।
हम्म। हम्म।
इसमें
ऐसा हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी में हमने देखा कि बीजेपी की तरफ से जो भी आपके स्टार प्रचारक आए थे, चाहे वो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर जी हों, चाहे अभी रविंद्र रैना जी हों, सभी आए, प्रचार किया, पर बमाग में हमने देखा कोई भी नहीं गया। बमाग में कोई प्रभारी नहीं था, कोई आपके लिए वहाँ पे आपने किसी को नहीं बुलाया किसी प्रचार करने के लिए, तो फिर भी आप जीते हो। बाकी सभी जगह जैसे रियासी की बात कर लेते हैं तो रियासी में स्मृति ईरानी जी आई थी, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी आए थे जो, तो आपको क्या लगता है कि आपने वहाँ पे नहीं बुलाया किसी को भी, ये सही फैसला था आपका?
नहीं, देखिए, बुलाना या नहीं बुलाने का मसला नहीं था, प्रभारी थे वहाँ पे भी जिम्मेवारियाँ लगी थी और वो बिल्कुल हमारे संपर्क में रहे।
हम्म।
तो कोई भी, देखिए, कोई भी अगर मुकाबला हो, कंपटीशन कोई भी हो, उसको जीतने के लिए जो भी टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती या जी की जानी चाहिए वो इस्तेमाल हुई हैं।
हम्म।
अब वहाँ का ये था कि वहाँ पे हमारा जो सीट लग रहा था कि अवाम के जो एक जो राय थी, ओपिनियन था, उसे लग रहा था कि हमारी सीट जो है सुरक्षित है।
हम्म।
वहाँ पे सरब सिंह के अगर कोई भी प्रत्याशी होता हमारे, तो वहाँ की जो जितनी भी जनता है तो भारतीय जनता पार्टी पे बहुत खुश थी। और वहाँ पे लग रहा था कि हमें इतना कोई ज़्यादा वो करने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं है, तो अगर वहाँ पे हम पूरे अपने रिसोर्सेस इस्तेमाल करते, स्टार प्रचारक हमें विभाग में ले जाके वहाँ पे घुमाते रहते, तो हमारी दूसरी सात सीटें जो या आठ सीटों पे हमारा जो एक आने वाला था, तो वहाँ पे हो सकता कुछ कमी रह जाती, तो इसलिए वो था।
हम्म। हम्म।
बाकी कोई किसी किस्म की कोई मेरे बुलाने से कोई आया नहीं या किसी ने मुझे कहा नहीं, ऐसी बात नहीं थी। पूरी कोऑर्डिनेशन और पूरे एक जो समन्वय था वो बिल्कुल हमारा तालमेल अपने पार्टी के साथ और पार्टी के जो आला अधिकारी हैं, संगठन के जो वरिष्ठ नेतृत्व है, उनके साथ बिल्कुल हम संपर्क में रहे और एक टीम जो थी वो बिल्कुल मेरे पीछे खड़ी रही।
हम्म। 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 ए, एक सर आखिरी सवाल, बमाग में हम जानते हैं कि काफ़ी पिछड़ा एरिया है, डेवलपमेंट की ज़रूरत है, आपके कंधों पे अब जिम्मेदारी है, आप उनके पूरे बमाग के अब आप बेटे हो गए, आपने बमाग की तरक्की करानी है। बमाग में एक दो मसला है, जो एक तो तहसील का ही मसला है सबसे पहले, बाकी मसलों पे हम बाद में बाकी फिर कभी बात करेंगे। पहले कि जो तहसील का मसला है वहाँ पर, वो वहाँ के लोगों को काफ़ी उम्मीदें हैं अब, तो क्या एक संदेश आप देना चाहेंगे तहसील के मसले को लेके?
देखिए, मैं भमाग की जनता का बहुत तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने बार बार मुझ पे उन्होंने एतमाद, अपना भरोसा जो वो जताया है। मैं नमन करता हूँ बमाग की जनता को, जिन्होंने एक अच्छा फ़ैसला कर किया, मेरे हक़ में किया और मैं उनको इसकी मुबारकबाद देता हूँ। मसले बहुत हैं बमाग में, क्योंकि ये हमारा पंचायती राज जो है ये है ही ग्रामीण क्षेत्रों के लिए है, तो इसलिए भी ये इम्पॉर्टेंट है इलेक्शन के।
हम्म। बिल्कुल।
इस इलेक्शन से हमारे ग्रामीण क्षेत्रों की जो है वाबस्तगी ज़्यादा रहेगी और उम्मीदें भी काफ़ी होंगी आवाम को।
हम्म।
जहाँ तक तहसील हेडक्वार्टर और ब्लॉक हेडक्वार्टर का आपने ताल्लुक से बात करी है तो वो ऑलरेडी डिसाइडेड है। जो पूरे आठ पंचायतों के सेंटर में मोहाली तालाब जगह है, वहाँ पे ऑलरेडी डिसाइडेड है। उसमें मेरे पॉलिटिक्स में, मेरे सियासत में आने से पहले के हमारे बुज़ुर्गों ने उस वक्त के जो पंचायतें थी, उस वक्त के सरपंच साहिबान जो थे, अवाम ने, जो मोअज़्ज़िज़ लोग थे वहाँ के, उन्होंने फ़ैसला किया हुआ है और उस फैसले को हाई कोर्ट ने अपहेल्ड किया हुआ है।
हम्म।
एक रिट पिटीशन हुई थी कि नहीं मोहाली तालाब सेंटर नहीं है, तो उसमें भी ये हाई कोर्ट ने पूरी एक वेरिफिकेशन करवा के वहाँ पे एफिडेविट जो है हमारे रियासी के डिप्टी कमिश्नर ने दिया हुआ है।
जी जी जी। हम्म
तीन डिप्टी कमिश्नर जो हैं लगातार एक के बाद एक के बाद एक ने वो लिख के दिया हुआ कि मोहल्ले तालाब जो सेंटर है।
हम्म।
अब मसला ये है कि मोहल्ले तालाब जो है थोड़ा सा फार ऑफ प्लेस है, कनेक्टेड नहीं है।
हम्म।
तो तहसील और ब्लॉक जो है ये सहूलियत के लिए है और आवाम को अगर पैदल चल के दो दो तीन तीन घंटे वहाँ पे पहुँचना पड़े, वो थोड़ी सी प्रॉब्लम जिसकी जिसकी वजह से हम भी थोड़ा सा ये देख रहे हैं कि सहूलियत जो है पब्लिक को, आवाम को सहूलियत होनी चाहिए। सहूलियत के हवाले से मैं कहूँ तो कनेक्टिविटी जो है वो पहले वहाँ पे होनी चाहिए और उसके बाद अगर हम वहाँ पे दफ्तरों की, दफ्तर खोलने की बात करें तो मेरे ख्याल में वो ज़्यादा वाजिब रहेगा। और खैर ये इलेक्शन के बाद और जब ये पूरा हो जाता है सिस्टम थर्ड ईयर का बहाल हो जाता है, उसके बाद हम आवाम के साथ बैठ करके, एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बैठ करके इस बारे में बातचीत करेंगे।
हम्म।
और अगर सहूलियत ये हो सकती है कि कनेक्टिविटी से पहले वहाँ पे दफ्तर बैठाने, तो वो भी हम पूरी अपनी कोशिश करेंगे वहाँ पे दफ्तर बैठें, वहाँ पे ऑफिसर बैठें, आवाम को सहूलियत हो, लोगों को अपने डोर स्टेप पे जो एक हमारी सेंटर की नरेंद्र मोदी जी की सरकार की एक हदायत है कि डोर स्टेप पे लोगों को जो इंसाफ मिले, उनको जो उनका मुश्किलात हैं उन उसका अजाला हो, तो वो सारी हम उसके लिए बिल्कुल बात करेंगे और ये सारी चीज़ें होने वाली हैं।
जी सर, शुक्रिया सर आपका, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको।
धन्यवाद जी, धन्यवाद जी, धन्यवाद।
जी। तो Saraf Singh Nag जी हमारे साथ मौजूद थे। मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि डिस्ट्रिक्ट अभी जो डीडीसी बने हैं उसमें जो चेयरमैनशिप है उनकी दावेदारी के लिए सबसे अव्वल नंबर पर इन्हीं को दिखाया जा रहा है, क्योंकि बीजेपी की सात सीटें हैं और यही बताया जा रहा है कि Saraf Singh जी की दावेदारी जो है वो काफ़ी मजबूत है। देखते रहे News Post Reasi, राहुल कपूर, कैमरामैन अमन शर्मा के साथ। जय हिंद, धन्यवाद।